राधे राधे दोस्तों दोस्तों ये कुंदरू और आलू की सब्ज़ी है जो बहुत ही टेस्टी बना है, एकदम सिंपल तरीके से और घर के ही मसालों से। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये हमने कुंदरू है, ये 500 ग्राम कुंदरू था, इसे इस तरह से गोल गोल पीसेस में कट किए हैं और यहीं पर दो आलू इस तरह से कट किए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहीं पर दो बड़े साइज़ का प्याज और एक लहसुन की गांठ बारीक कट कर लिए हैं। ये सिंपल तरीका मुझे विश्वास है आप सबको बहुत पसंद आएगी। देखिए, हमने यहाँ पर सब्ज़ी को बनाने के लिए दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिए हैं। तेल बहुत अच्छे से गर्म हो चुकी थी। यहीं पे एक चम्मच हमने जीरा डाले हैं। जीरा जैसे ही फूल जाएगी, उसके बाद से डालेंगे अपना लहसुन, प्याज और दो तीन मिनट तक इसे भूनेंगे। ज़्यादा हमें नहीं प्याज को जलाएँगे, नहीं तो प्याज का जो कड़वापन होता है सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब कर देगा। तो देखिए, प्याज को भूनते हुए करीब तीन मिनट हो चुका है। बस हमें प्याज को इतना ही भूनना है। उसके बाद से मसाले ऐड करते हैं। तो हम डालेंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच डालेंगे तीखी वाली लाल मिर्च, एक चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच डालेंगे भर के ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे, नहीं तो सूखी मसाले हैं, जल जाएगी। सारे मसाले को तेल प्याज के साथ मिक्स कर देंगे और दो मिनट तक भूनेंगे। ज़्यादा नहीं भूनेंगे तो सूखे मसाले बहुत जल्दी जल जाती है। तो देखिए हमारे मसाले को भूनते हुए करीब दो से तीन मिनट हो चुका है। हमारे मसाले में से ऑयल सेपरेट होने लगा। उसके बाद से डालेंगे अपना आलू। आलू को भी मसाले के साथ दो मिनट भूनेंगे। इस तरह से आलू को भूनने से आलू का जो टेस्ट होता है बहुत ही टेस्टी आएगा। तो देखिए आलू को भूनते हुए करीब तीन मिनट हो चुका है। अब यहीं पर अपना कुंदरू डाल देंगे और आलू प्याज के साथ कुंदरू को भी मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट तक इसे छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, मीडियम और हाई के बीच में, और दो मिनट तक इसे भी चलाएंगे और भूनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो चुका है आलू कुंदरू को भूनते हुए। अब यहीं पे अपने स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो यहाँ पर हमने डेढ़ चम्मच नमक डाले हैं। नमक को भी अच्छे से सब्जी के साथ मिक्स करेंगे और इसे ढक के हम पंद्रह मिनट पकाएंगे। पंद्रह मिनट में हम बीच बीच में चलाते भी रहेंगे, नहीं तो हमारी सब्जी नीचे पकड़ लेगी, कढ़ाई पकड़ लेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे ये सात मिनट के बाद से सब्जी का टेक्सचर कितनी बढ़िया आई है। हमारा ये सब्जी आधी पक चुकी है, आधी और पकाएंगे। तो इसे देखिए एक बार और चला लेते हैं हल्के हाथों से और इसे ढक के और सात से आठ मिनट पका लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारी सब्जी आधी पकी है, आलू भी अच्छा से पक चुका है, लेकिन पाँच सात मिनट और पकाएंगे तो सब्जी बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। तो चलिए इसे ढक के फिर से पाँच सात मिनट और पका लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, हमारी सब्ज़ी पकते हुए करीब चौदह से पंद्रह मिनट हो चुकी है। हमारा सब्ज़ी बहुत ही अच्छे से पक चुका है। अब इसे चलाएंगे और गैस के फ्लेम को कर देंगे ऑफ और इसे फटाफट सर्व करेंगे।
तो लीजिए दोस्तों, हमारा कुंदरू आलू की सब्ज़ी बन के हो गया रेडी। बहुत टेस्टी यमी सा बना है। तो दोस्तों, हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिएगा।